Hi guys, welcome to our YouTube channel Insta Reviews. तो आज हम बात करने वाले हैं selfiee movie के रिव्यू के बारे में, लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर कोई भी इस चैनल पर नया आया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। फ्रेंड्स, इस मूवी में आपको Akshay kumar और emraan hashmi लीड रोल में नज़र आ जाएंगे। और फ्रेंड्स, ये movie Malayalam movie driving licence का ऑफिशियल रीमेक है। अगर इस स्टोरी की बात करें तो स्टोरी बेस्ड है एक सुपरस्टार और एक फ़ैन के फाइट के बीच में। फ्रेंड्स, एक सुपरस्टार का बहुत तगड़ा फ़ैन था, लेकिन अचानक से एक दिन ऐसा कुछ इंसिडेंट हो जाता है जिसके कारण वही फ़ैन अपने सुपरस्टार के अगेंस्ट हो जाता है और बहुत तगड़ी फाइट दोनों में देखने को मिलती है। फ्रेंड्स, इस सुपरस्टार का दिखाया गया है कि इस सुपरस्टार के पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है और वो बिना ड्राइविंग लाइसेंस के गाड़ी चलाता है। और एक दिन वो अचानक से अपने बहुत तगड़े फ़ैन के शहर में जाता है शूटिंग करने के लिए, लेकिन भाग्य से देखिए कि वो, वो जो फ़ैन है उसका, वो एक आरटीओ इंस्पेक्टर है। और जब सुपरस्टार अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए उसी के आरटीओ ऑफिस में जाता है तो कुछ ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है जिसके कारण दोनों एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं और मीडिया भी इन दोनों के पीछे लग जाती है अपना कवरेज लेने के लिए। तो फ्रेंड्स, ये मूवी सारी इसी पर बेस्ड है और लास्ट में आपको यही देखने को मिलेगा कि इन दोनों के बीच की म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग हुई नहीं हुई और क्या ये फ़ैन अपने सुपरस्टार के साथ सेल्फी ले पाता है नहीं ले पाता। तो यही आप देखेंगे इस मूवी में और ये जानने के लिए आपको ये मूवी पूरी देखनी पड़ेगी। काफ़ी प्रिडिक्टेबल थी फ्रेंड्स ये स्टोरी। अगर आप स्टोरी देखेंगे तो काफ़ी प्रिडिक्टेबल सी लगती है और आप पहले से ही प्रिडिक्ट कर लेंगे कि आगे क्या होने वाला है। लेकिन फ्रेंड्स, ये ऑलमोस्ट दो सवा दो घंटे की मूवी थी और आपको बांधे रखती है। आपको emraan hashmi का रोल इस मूवी में काफ़ी ज़बरदस्त नज़र आएगा। emraan hashmi ने अपने रोल को पूरी तरह से जस्टिफाई किया है। और आप जब मूवी देखते हैं तो आप बीच-बीच में आपको मूवी देखते हुए ऐसे भी लगता है कि क्या हम Akshay kumar को एज ए विलन देख रहे हैं। हमें बीच-बीच में Akshay kumar पर काफ़ी गुस्सा आता है और कभी-कभी emraan hashmi पर। फ्रेंड्स, ऐसी मूवी बनाई गई है जब सुपरस्टार और फैन के बीच कुछ फाइट्स दिखाए जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मूवी इसी पर बेस्ड थी और आपको इसका पूरी स्टोरी देखने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। फ्रेंड्स, जब मैंने इसके ट्रेलर का रिव्यू किया था तो मैंने उसी टाइम पर बता दिया था कि ये रीमेक शायद इतना ना चले जब भी मूवी थिएटर्स में रिलीज़ की जाएगी। ये मूवी शायद अगर इससे बढ़िया ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर रिलीज़ की जाती तो इसको ज़्यादा बढ़िया रिस्पॉन्स मिलता लोगों के द्वारा, लेकिन अब ये थिएटर्स में रिलीज़ की गई है तो इसका कलेक्शन भी इतना बढ़िया नहीं देखने को मिला और लोगों का रिस्पॉन्स भी बहुत बढ़िया नहीं है। और अगर आप लोगों के रिस्पॉन्स की बात करें तो फ्रेंड्स, पहले दिन इस मूवी ने ढाई करोड़ भी नहीं कमाया। Friends, yes you are right, आप जो सुन रहे हैं ये बिल्कुल सही है। ये मूवी अभी तक ढाई करोड़ भी नहीं कमाई पहले दिन में, तो कैसे ये वर्ड ऑफ माउथ के द्वारा इतना अपना बजट पूरा करेगी। इसका बजट 200 करोड़ के आसपास था। और friends, back to back Akshay kumar अपनी फ्लॉप मूवीज़ देते जा रहे हैं।
एक टाइम था जब Akshay kumar super hit movies के लिए जाने जाते थे और उनका कंटेंट बहुत ज़बरदस्त लगता था लोगों को, लेकिन आज उनकी मूवीज़ को पूरी तरह से इग्नोर कर दिया जा रहा है लोगों के द्वारा और उनकी मूवीज़ में फ्रेंड्स इतना दम भी नहीं नज़र आ रहा। लास्ट टाइम से जो उनकी मूवीज़ आ रही हैं वो ऐसा लगता है लोगों को कि शायद हम अगर मोबाइल सिनेमा, मोबाइल पर भी ये मूवीज़ देख लेंगे तो हमारा काम चल जाएगा, इसके लिए हमें थिएटर्स में नहीं जाना पड़ेगा। आज ऐसा टाइम है कि आपको लोगों को ऐसा कंटेंट देना पड़ेगा जिसके लिए आप लोगों को ड्रैग करके थिएटर्स में लेकर आए, जैसे कि पठान ने किया। पठान एक मास एंटरटेनर मूवी बनाई गई जिसके बेस पर वो लोगों को थिएटर्स में ड्रैग करने में सक्सेसफुल रहे और आज ये मूवी ऑलमोस्ट 1000 करोड़ कमा चुकी है। और आज भी अगर इस मूवी का सेल्फी से कंपेयर किया जाए तो पठान मूवी ने उस दिन भी 1 करोड़ की कलेक्शन की, जिस दिन सेल्फी जो फ्रेशली रिलीज हुई तो 2.5 करोड़ भी कलेक्शन नहीं कर पाई। तो फ्रेंड्स आप अंदाज़ा लगा ही सकते हैं इससे कि कैसी थी ये मूवी। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक, शेयर और comment करना ना भूलें।